आप सभी को मेरा नमस्कार मेरे किचन में आप सभी का स्वगत है यह हमने राइस लिया है ये पुलाव आज राइस है अच्छा आप तो ईसको हम वेजब राईस यह राइस को हम अच्छी तरीकी से भूल लेते हैं तीन-चार पानी से उसके बाद हम यह हमारा पानी यरम हो गया है अब इसमें हम यह राइस को डाल रहें इसको हम तेज आज कर देते हैं गैस लोग यह थे अब तेज आज में हम पकाएंगे कि यह हमारा चावल प्षा रहा है हल्का से एक पॉइंट अभी कम पका है इसको दो मिनण तक हम अब च्हानें एक यह हमारा चावल हो गया है इसको यह छन्नि वाली थाली लिए है इसमें अज़िए अकりचाल में रहे हैं सारे चावल को छान दे रहे हैं इस तरह से हid यह हमारा चावल छान लिए थी तो यह रख दी है हलका ठंडा हो गया है यह दिखिए खिला खिला चावल है अब इसको हम फ्राई करने चल रहे हैं अब इसमें हम आयल डाल रहे हैं और हम चारो तरप फैला के डाल रहे हैं को कि अब शर्शो को तील भी थोड़ा सो डाल देरें से जाएं कि अब कराही में पूरा तिल लगा लिए हैं ताकि मारा राइस चिपके ना यह हम लिए हैं अधरक लेस्टन बारी दरदरा कुटा हुआ इसको हम डाल रहे हैं अधरक लेस्टन हो गया है विश्मीन सारी सब्जिया नहीं यह हमारा पत्तागों भी है और यह सिम्ना मिश हमने लिया है यह हमारा प्याज है और यह बारी कटा हुआ जागा इसके हम लोग इसके हलका सपकाएंगे सभी सब्जियों को अच्छी तरीके सिप में हम पका ले रहे हैं साथी सब्जिया भी हमारी हो किसी पक जाएं एक चमच हम ग्रीन चुली सोच डाल रहें इसमें कर दो ले कर दो कर दो अच्छी तरीक जाएं नमक डाल रहे हैं, इसको हम अच्छी तरीके से निला ले रहे हैं, यह हमारी सारी सब्जियां पत गई हैं, अब इसने हम जो राइस चान के रखेजी नहीं हैं, हीज़ माता है, बारक होई गोल्मिरिच्ट है, इसको हम थोड़कर डाल रहे हैं, इसका स्वादा बहुत अच्छा पाँ है, और इसको अच्छी तरीके से मिला रहे हैं, यह हमारा राइस सब्स्क्राइश बंके हैं, इस तरीके से हैं निकाल neg एक खानी लिए, यह मंचूरियन के साथ भी खाया जाता है और वैसे भी तो मंचूरियन अभी बाद में बनाएंगे इसको हम बना लिए हैं यह हमारा राइस बन के रोड़ी हो गया है दोस्तों देख लीजिए किस तरह खिला-खिला है रखाने में साथ भी इसका बहुत अच्छा है इस तरीके पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक, सेर, सब्सक्राइब करी प्लीज दोस्तों धुल्लवाब